कांग्रेस के युवराज ने मेरी काशी के बच्चों को नशेड़ी कहा, राहुल गांधी के बयान पर पीएम मोदी का हमला। पीएम मोदी ने बनास डेयरी प्लांट समेत दस हजार नौ सौ बहत्तर रुपये करोड़ की तेईस विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और तीन हजार तीन सौ चवालीस रुपये करोड़ की एक दर्जन से अधिक एक दर्जन से अधिक परियोजनाओं का शिलान्यास किया। पीएम ने इस दौरान अपने भाषण में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को भी निशाने पर लिया, जो हाल ही में पार्टी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के साथ वाराणसी पहुँचे थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी के दौरे पर हैं। उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के बयानों पर कहा कि जिनके अपने होश ठिकाने नहीं हैं, वो यूपी के मेरे काशी के बच्चों को नशेड़ी कह रहे हैं। अरे घोर परिवारवादियों, यूपी का युवा तो विकसित यूपी बनाने में लगा है। पीएम ने कहा कि इंडी गठबंधन द्वारा यूपी के नौजवानों का अपमान कभी नहीं भूला जाएगा। इनकी बौखलाहट का एक और भी कारण है, इनको काशी और अयोध्या का नया स्वरूप बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। तभी तो हर चुनाव के दौरान साथ आते हैं और जब परिणाम नील बट्टे सन्नाटा आता है तो एक दूसरे को गाली देते हुए अलग हो जाते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जब से विश्वनाथ धाम का लोकार्पण हुआ है, तब से रिक्शे वाले, फूल वाले, नाव वाले सबका रोजगार बढ़ा है। परिवारवाद ने यूपी को पीछे रखा है, युवाओं का भविष्य बिगाड़ा है। कांग्रेस के शाही परिवार युवराज का कहना है कि काशी के नौजवान यूपी के युवा नशेड़ी हैं। इनके अपने होश ठिकाने पर नहीं है। मेरे काशी के युवा को नशेड़ी बोल रहे हैं। इनकी यही असलियत है, ये परिवारवादी हैं। युवाओं के टैलेंट से डरते हैं। इनके गुस्से का कारण है काशी और अयोध्या का नया स्वरूप, जो इनको पसंद नहीं आ रहा है। राम मंदिर पर कैसी कैसी बातों से हमले करते हैं। हर चुनाव पर ये साथ आते हैं। ये जानते नहीं बनारस है, यहाँ सब गुरु है, इनकर पैंतरा यहाँ न चली। पीएम मोदी ने कहा कि पूरे देश का मूड इस बार मोदी की गारंटी का है। यूपी में सारी सीट एनडीए के नाम होगा। मोदी का तीसरा कार्यकाल सबसे प्रखर कार्यकाल होने वाला है। प्रधानमंत्री शुक्रवार सुबह बीएचयू में काशी सांसद संस्कृत प्रतियोगिता के पुरस्कार वितरण समारोह में शिरकत की। उसके बाद वह सीर गोवर्धन गांव पहुंचे। यहां उन्होंने संत रविदास मंदिर में पूजा की और लंगर प्रसाद ग्रहण किया। इसके बाद मंदिर परिसर में संत रविदास की 25 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया। डॉट इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी उनके साथ मौजूद रहे।
इसके बाद पीएम मोदी करखियावा पहुँचे। यहाँ आयोजित एक सार्वजनिक कार्यक्रम में उन्होंने सीएम योगी के साथ खुली जीप में सवार होकर लोगों का अभिवादन स्वीकार किया। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने बनास डेयरी प्लांट समेत दस हजार नौ सौ बहत्तर रुपये करोड़ की तेईस विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और तीन हजार तीन सौ चवालीस रुपये करोड़ की एक दर्जन से अधिक परियोजनाओं का शिलान्यास किया। अमूल के सबसे बड़े प्लांट काशी बनास डेयरी संकुल के उद्घाटन के बाद पीएम मोदी ने कहा, यह पूर्वांचल के लिए बहुत बड़ी सौगात है, इससे हमारा किसान और मजबूत होगा। पूर्वांचल में कुछ अच्छा होता है तो आनंद मिलता है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोकार्पण एवं शिलान्यास समारोह के दौरान अपने संबोधन में कहा कि अयोध्या में 500 साल के इंतजार के बाद बने राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के बाद आज पीएम मोदी वाराणसी आए हैं, उनका स्वागत है। काशी धाम के बाद अयोध्या में रामलला का विराजमान होना हर भारतीय को अभिभूत करता है। पीएम मोदी ने विगत 10 वर्षों में हजारों करोड़ों रुपए की विकास परियोजनाओं से काशी को दुनिया भर में स्थापित किया है। आज भी तेरह से चौदह हजार करोड़ की योजनाओं का उद्घाटन उन्होंने किया है। सीएम योगी ने कहा कि बनास डेयरी के जरिए दूध उत्पादन में यूपी ने बड़ा कदम बढ़ाया है। अब गौ माता का भी संरक्षण हो जाएगा। प्रधानमंत्री ने 10 साल में पैंतालीस हजार करोड़ की योजनाएं काशी को दी हैं। पीएम मोदी का ये नया भारत है, जो सम्मान, समृद्धि और आस्था का सम्मान बनाए रखने वाला है। देशवासियों को विकसित भारत के संकल्प से जोड़ने वाले पीएम मोदी ने देश को दुनिया में पहचान दिलाई।